हाय फ्रेंड्स, Marathi Sulabhbharti इयत्ता तिसरी, पाठ क्रमांक सात, चला मोजूया, मतलब चलिए गिनते हैं। यहाँ पर कुछ तस्वीरें हैं, इन तस्वीरों के बारे में जानकारी हम ये पढ़ कर लेते हैं। मोजू चला मोजू चला, अंक घेऊ मदतीला, एक कान कपाला, दोन कान माणसाला, तीन चाके रिक्षाला, चार पाय हत्तीला, पाच बोटे पायाला, सहा कोन षटकोनाला, सात रंग इंद्रधनुचे, आठ पाय कोळ्याचे, नऊच्या पुढे मोजायला, शून्य घेऊ सोबतीला। देखिए यहाँ पर शुरुआत की जो दो लाइन है, मोजू चला मोजू चला, अंक घेऊ मदतीला, मतलब चलो गिनती करते हैं, चलो गिनती करते हैं। इसके लिए हम क्या करते हैं, गिनती की मदद लेते हैं। यहाँ पर जो अंक है उसकी हम मदद लेते हैं। एक कान कपाला, दोन कान माणसाला। यहाँ पर एक कप है, इसको कितने कान है, एक कान है। और इंसान का दिया हुआ है यहाँ पे क्या है, दो कान है, मतलब एक कान है कप को और दो कान है इंसान को। हमने यहाँ पे क्या किया, गिनती की, ये एक कान और ये दो कान। उसके आगे की लाइन, तीन चाके रिक्षाला, चार पाय हत्तीला। देखो यहाँ पर ऑटो रिक्शा है, इसको तीन चाक हैं और हत्ती है उसको पैर कितने हैं, चार हैं। यहाँ पर भी हमने क्या की, गिनती की। उसके आगे पांच बोटे पायाला, सहा कोन षटकोनाला। पैर को उंगलियां कितने हैं, पांच उंगलियां हैं। देखिए आपके पैर की उंगलियां की गिनती कर कर। फिर उसके आगे यहाँ पर क्या है, षटकोन। षटकोन मतलब छह जाबियों वाली शक्ल, जिसे हम मुसद्दस कहते हैं। देखिए यहाँ पर छः है ना, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। उसके आगे देखिए, सात रंग इंद्रधनुचे, आठ पाय कोळ्याचे। यहाँ पे इंद्रधनु दिया हुआ है, इसे इंद्रधनुष्य या रेनबो या फिर हम इसे कौसे खज़ा कहते हैं, जिसमें सात रंग होते हैं, सात कलर होते हैं इसमें। आठ पाय कोळ्याचे, कोळी मतलब मकड़ी, मकड़ी को क्या कहते हैं, कोळी। इसे कितने पैर होते हैं, आठ पैर हैं। देखिए आप यहाँ पे गिनती कीजिए, यहाँ के चार, यहाँ के चार, कितने हो गए, आठ पैर। नऊच्या पुढे मोजायला, शून्य घेऊ सोबतीला। नौ के आगे हमें गिनती करने के लिए क्या करना पड़ता है, एक के साथ ज़ीरो लगाना पड़ता है, मतलब शून्य मतलब ज़ीरो, वो हमें एक के साथ लेना पड़ता है। तो इस तरह से यहाँ पर हमने गिनती की है। तो आगे देखिए यहाँ पर क्या है, पहा, ऐका, म्हणा व वाचा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, ये एक बार देख लेना है, फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे, आप सुन सुनेंगे, फिर उसके बाद आपको खुद भी पढ़कर घर पर दिखाना है, ठीक है। यहाँ पे देखो शून्य है, एक दोन तीन चार पाच सहा सात आठ नऊ दहा, ये क्या हो गई मराठी की गिनती। उसके आगे देखिए, फळे ओळखा, नावे सांगा, फळे मोजा आणि संख्या लिहा। यहाँ पर आपको पेंसिल लेनी है, पेंसिल लेकर यहाँ पे कुछ फल हैं, तो उनकी गिनती आपको करनी है और वो यहाँ पर लिखना है इस गोल में। अब ये कितने फल हैं यहाँ पर? एक है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे और आपको मराठी में लिखना है। हाँ, जिस तरह से यहाँ पे एक है, हम्म, तो हमें इस तरह से नहीं आया तो हम इस तरह से एक बना सकते हैं। हम्म, इसी तरह से आप लिखिए। यहाँ पर कितने हैं? एक, दो। गिनती कीजिए और लिखिए और आप घर पर बताइए, ठीक है। इसके आगे, इसके आगे क्या है देखिए यहाँ पे स्वाध्याय। स्वाध्याय मतलब आपको आपके घरों में करने के लिए कुछ सवाल जवाब दिए गए हैं। उसी तरह से यहाँ पे आपको जोड़ियाँ लगानी हैं। हाँ, पेंसिल, यहाँ पर भी पेंसिल का ही आपको यूज़ करना है। क्या है यहाँ पे? जोड़िया लावा। हाँ, जोड़िया जुड़वा। यहाँ पे कुछ तस्वीरें दी गई हैं और यहाँ पर गिनती है और इन अल्फाजों में लिखा हुआ है, तो आपको इनकी जोड़ियाँ लगानी है। किस तरह से देखिए यहाँ पर एक लगाकर आपको बताया गया है। यहाँ पर एक है, एक यहाँ पर तस्वीर में ये क्या है? एक चीज़ है, ये बैग है, स्कूल बैग। कितना है? एक है, मतलब एक की जोड़ी यहाँ पे लगाई गई है और यहाँ पे लिखा गया है, इसके साथ भी आपको जोड़ी लगानी है। ये भी क्या है? एक, एक। उसी तरह से दो। अब दो की जोड़ी किस तरह से लगाई जाएगी? देखिए अब इन तस्वीरों में दो चीज़ें कौन सी हैं? यहाँ पे पेन दिखाई दे रही है, ये दो हैं, एक, दो। आपको इसकी जोड़ी यहाँ पे लगानी है। फिर उसके बाद यहाँ पे दो न कहाँ लिखा हुआ है देखिए, पढ़िए आप, यहाँ पर है दो न, इसकी जोड़ी आपको यहाँ लगानी हो गया। इसी तरह से आपको आगे भी करना है और इन तस्वीरों में गिनती करके वो यहाँ पे अंकों में किस तरह से लिखा हुआ है उसके साथ आपको जोड़ियाँ लगानी है, ठीक है। ये कीजिए और आप अपने घर में बताइए। उम्मीद है आपको अपना सातवां पाठ चला मोजूया समझ में आया होगा। तो इसी तरह से और आगे की पढ़ाई के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कुछ गलती या पढ़ाई को लेकर आपके सवाल हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में हमें बताइए। Thank you.